आपने एक ETF खरीदा, ये सोच करके कि उसका रिटर्न तो अपने इंडेक्स के आसपास ही रहेगा, पर क्या हो अगर उस ETF का रिटर्न अपने इंडेक्स के रिटर्न से भी कम आ रहा हो? क्या ऐसा कभी हो सकता है? जी हाँ, ऐसा हो सकता है। और इसीलिए कोई भी ETF परचेज करने से पहले आपको उसके tracking error के बारे में जरूर जानना चाहिए। तो क्या होता है tracking error और क्यों ये ETF में आ जाता है और इसके क्या नुकसान है, जानेंगे इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में। इस वीडियो के अंत में आपको बताऊंगा कि आप अपने ETF का लेटेस्ट tracking error कहां से पता कर सकते हैं। आसान भाषा में कि ये tracking error आखिर होता क्या है। मान लें आप अपनी कार से इस हाईवे से जा रहे हैं, आपको अपनी मंजिल तक पहुंचने में लगेगा करीब करीब पांच घंटा। आप अपनी मस्ती में चल रहे हैं, तभी आप देखते हैं कि आगे तो रोड पर कुछ काम चल रहा है और उसे ब्लॉक करके एक दूसरा रास्ता दे दिया गया है। अब जब आप ये डेटोर फॉलो करते हैं तब आपको नॉर्मल से एक घंटा अधिक समय लग जाता है, यानी आप अपनी मंजिल तक थोड़ा सा लेट पहुंचते हैं। बस यही डेटोर को आप tracking error समझें, जिसने आपका एक घंटा अधिक लगाया है। और यहाँ ETF को अपनी कार और बेंचमार्क इंडेक्स को ये हाईवे समझें जिस पर आपको चलना था। तो अगर आपकी कार ने पूरी तरह से इस हाईवे को फॉलो किया होता तब उसे पांच घंटे ही लगते। ठीक उसी तरह से अगर आपके ETF ने उस इंडेक्स को फॉलो किया होता तब रिटर्न्स भी उसके जैसे ही होते, पर डेटोर यानी tracking error की वजह से समय बर्बाद हुआ और उसी तरह से आपका थोड़ा सा रिटर्न भी बर्बाद हो सकता है। तो tracking error हुआ बेंचमार्क इंडेक्स के रिटर्न और ETF के रिटर्न के बीच का अंतर। जितना कम से कम ये tracking error रहेगा उतना ही क्लोज उस ETF का रिटर्न रहेगा अपने बेंचमार्क के। आइडियली इसे तो जीरो होना चाहिए, पर ये असंभव है। क्यों, इसके बारे में भी आगे बात करेंगे। अब इसे एक उदाहरण से समझें। मान लें ये कोई इंडेक्स है और ये एक ETF और इन दोनों के बीच का tracking error है 0.2%। तो इसका मतलब क्या हुआ? देखिए, इसका मतलब हुआ कि मान लें कि अगर उस इंडेक्स ने एक साल में 10% का रिटर्न दिया है तब उस इंडेक्स पर बेस्ड ETF 9.8% रिटर्न ही देगा। समझे आप? वैसे कई बार ऐसा भी देखा गया है कि tracking error नेगेटिव में भी चला जाता है, यानी इस दशा में इंडेक्स से अधिक रिटर्न्स मिल जाते हैं, पर यह कभी-कभी ही होता है। अब आइए एक एग्जांपल के तौर पर आपको निफ्टी 50 पर बेस्ड दो ETF के ट्रैकिंग एरर्स दिखाता हूं। ये देखिए, सबसे पहले आपके सामने है ICICI प्रूडेंशियल निफ्टी 50 ETF, जो निफ्टी 50 इंडेक्स पर बेस्ड है और इसका tracking error है 0.04%, जो कि लगभग नेग्लिजिबल है। वहीं पर अब आप LIC के निफ्टी 50 ETF का tracking error देखें जो है 0.11%। तो आपको एक ही कैटेगरी के ETF में सबसे कम tracking error वाले ETF को ही चुनना है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि tracking error कभी जीरो नहीं होगा। अब आपके लिए यहाँ पर एक होमवर्क है कि जा करके देखें कि LIC के अधिक tracking error के कारण रिटर्न में कितना अंतर आया है। अब प्रश्न आता है कि ये tracking error आखिर होता ही क्यों है और क्यों ये जीरो नहीं हो सकता। देखिए, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ETF और इंडेक्स फंड दोनों में Tracking Error होता है, पर दोनों का कारण अलग-अलग होता है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि ETF स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड होता है पर इंडेक्स फंड नहीं होता है। तो ETF में Tracking Error आने का कारण है मैनेजमेंट की फीस और ट्रेडिंग से रिलेटेड खर्चे। देखिए, फंड हाउसेस ETF को ट्रैक करने के लिए फीस लेते हैं और इसी कारण इसका असर एनएवी पर पड़ता है, जो Tracking Error की वजह से होता है। इसके अलावा जब भी ETF को स्टॉक एक्सचेंजेस पर बाई या फिर सेल किया जाता है, तब ब्रोकरेज फीस और बिड आस्क स्प्रेड की वजह से Tracking Error आता है। अगला कारण है रीबैलेंसिंग, और सभी ETF अपने पोर्टफोलियो की रीबैलेंसिंग करते हैं अपने बेंचमार्क इंडेक्स के हिसाब से। तो कई बार रीबैलेंसिंग के दौरान मार्केट में अधिक उतार चढ़ाव के कारण भी Tracking Error बढ़ जाता है। वैसे अगर रीबैलेंसिंग की फ्रीक्वेंसी कम होती है तब भी Tracking Error बढ़ने लगता है, और अगर ये अधिक होती है तब ट्रांजैक्शन कॉस्ट बढ़ जाता है। अगला कारण है कि बाजार की दशा क्या चल रही है। कई बार बाजार में कुछ ऐसे फैक्टर्स आ जाते हैं जिनके कारण अधिक उतार चढ़ाव बढ़ जाता है, तो इस दशा में Tracking Error भी बढ़ने लगता है। फिर आता है सैंपलिंग टेक्निक। देखिए, कुछ ETF ऐसे होते हैं जो किसी खास सैंपलिंग टेक्निक का उपयोग करके स्टॉक्स लेते हैं और पूरा पूरा उस इंडेक्स को कॉपी नहीं करते, यानी उनका पोर्टफोलियो ट्रैकिंग का अपना तरीका हो सकता है। इस कारण से भी Tracking Error बढ़ सकता है। अगला कारण है जिससे Tracking Error बढ़ता है, वो है कॉर्पोरेट एक्शंस। जी हाँ, स्टॉक्स में हमेशा कुछ ना कुछ कॉर्पोरेट एक्शंस होते रहते हैं, जैसे merger, acquisitions, split, bonus, dividend इत्यादि, जो हमेशा उस ETF के स्टॉक बास्केट पर प्रभाव डालते हैं। इससे भी डेविएशन यानी Tracking Error बढ़ जाता है। तो अब तक आप समझ चुके होंगे कि अगर आप ETF में इन्वेस्ट कर रहे हैं तब Tracking Error से छुटकारा पाना मुश्किल है, क्योंकि ये तो रहेगा ही रहेगा। तो अब बात आती है कि Tracking Error के लिए आपका अगला कदम क्या होना चाहिए। देखिए, ETF सिलेक्शन के लिए कई फैक्टर्स में से Tracking Error भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसे नजरअंदाज नहीं किया जाना चाहिए। आप बस इतना कर सकते हैं कि इसे चेक करें और कम से कम ही रखें। इसे कहाँ चेक करना है उसके बारे में हम अभी बात करेंगे। अगला पॉइंट है कि आप Tracking Error के अलावा भी उसके cost factor, expense ratio, liquidity और मार्केट कैपिटलाइजेशन पर भी ध्यान दें। और सबसे बड़ी बात कि अपने ETF पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करें, जिससे कि आपका रिस्क कम से कम रहे। अब आइए जानते हैं कि आप Tracking Error कहां से चेक कर सकते हैं, और वो भी सबसे अपडेटेड वाला। देखिए, इसके लिए आपको AMFI India की वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर यहां से आप उस फंड हाउस को सिलेक्ट करें और ट्रैकिंग डेट सेलेक्ट करें, फिर गो पर क्लिक करें। अब जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर SBI म्यूचुअल फंड के सभी ETF और इंडेक्स फंड का Tracking Error दिखाया गया है। इसी तरह से आपको भी जिस कंपनी के ETF या इंडेक्स फंड का Tracking Error देखना है, आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको फिर से बता दूं कि आप केवल Tracking Error के पीछे ही ना भागें, क्योंकि इसके अलावा और भी क्राइटेरिया हैं ETF चुनने के, जिसके बारे में आप जान सकते हैं इस वीडियो में।